हलो फ्रेंड्स वेलकम टू एससी कोचिंग सेंटर दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे रीजिनिंग के इंपोर्टेंट प्रेश्णों की जो परिछाओं में पूछे गए हैं वही प्रेश्ण लेकर आया हूँ तो इस वीडियो का आप अंत तक देखते रहे हैं तो चल कितने नंबर पर आता है आपको मालूम है वाइस नंबर पर आता है एच कितने नंबर पर आता है एच आपका आठ नंबर पर आता है अगर मैं बाइस में से आठ को घटा दू बाइस में से आठ को घटा देंगे तो कितना मिलेगा दोस्तों चोदा मिलेगा और चोदा ही पर भी घटा दीजे, यहाँ 22 में से 8 को घटा या 24 में से 20 को घटा दीजे, 24 में से 20 जाएगा, कितना बचेगा, चार बचेगा, अब 4 आपका किस उफ्चन में है, डी उफ्चन में है, तो डी उफ्चन हो जाएगा दोस्तों, आपके कोशन का सही आंसर, के लिए रोजी दोस्त बात आप हमेशा याद रखेगा जो आपको ये अलफावेट नमबर दिये गए हैं ये टोटल कितने होते हैं एक से लेकर 26 तक होते हैं ठीक है आपको इनको याद कर लेना है एक कितने नमबर पराता है बी कितने नमबर पराता है के कितने नमबर पराता है टोटल 26 नंबर होते हैं इनको टोटल आप याद कर लीजिए देजिरिंग में भी काम आएंगे दोस्तों मैथ्स में भी काम आएंगे यह आपके ठीक है आपको यह याद होना चाहिए कौन सा अक्षर कितने नंबर पर आता है तभी आप कम समय में कोशन को स्वाल कर आपको याद होगा तो एक बार में डायरेट कर देंगी बात आगी दोस्तों समझ में आप देखेंगे अगला कोशन अगला कोशन है दिये गए बिकल्पों में से गलत संख्या को चुनिए यहाँ पर दोस्तों हमें क्या करना है एक सीरिज दी गई है इस सीरिज में कोई एक गलत संख्या है वो गलत संख्या हमको पता करनी है ठीक है दोस्तों बात समझ में आगी गलत संख्या पता करनी है कौन सी संख्या गलत है तो दें कि यहाँ पर चपन है चपन से कितना हो रहा है बहत्तर चपन से बहत्तर हो रहा है तो चपन में हमें कितना जूड़ना कि 72 हो जाएगा बात समझे 56 से 72 हो रहा है कितना जोड़ना पड़ेगा कि 72 हो जाएगा आप कहेंगे सर 16 जोड़ना पड़ रहा है ठीक है 72 हो गया अब 72 से कितना हो रहा है 90 अब 72 में हमें कितना जोड़ेंगे कि 90 हो जाएगा आप कहेंगे 18 जोडना है, ठीक है, 90 हो गया, और 90 से हमें कितना करना है, 110, कितना जोड़ेंगे, 90 में कि 110 हो जाए, आप बोलेंगे कि 20 जोड़ दिजे, 110 हो जाएगा, ठीक है, hiệnों 110 से हमें 18 18 के बाद 20 20 के बाद 22 तो 22 के बाद हमें यहां पर कितना जोड़ना है 22 के बाद कितना जोड़ेंगे दोस्तो 24 जोड़ेंगे क्योंकि डवल डिफरेंस आप करके देखेंगे तो कितने का डिफरेंस है यहां भी दोका है यहां भी दोका डिफरेंस है यहां की दोका डिफरेंस है तो यहां भी तो दोख हा जाएगा बात आगी दोस्तों समझ में किलियर है तो हमें देखी यहां 16 ठो जा रहा है 132 में 18 जोड़ेंगे तो 150 हो जाएगा इक लियर व्यटा, लेकिन हमें जोड़ना कितना था हमें जोड़ना था 24 कि للे कितना जोड़ना था 24 अब हम 132 में कितना जोड़ते दोस्तों 24 जोड़ते 132 में हमें कितना जोड़ना था 24 तो 4 और 3 कितना 7 12 और 2 कितना 14 कितना था हमारा 147 तो यह गलत हो गया दोस्तों यहाँ पर 123 हमने गलती से लिख दिया कितना था 132 किलियर है 132 में कितना जोड़ना था हमें 24 जोड़ना था यह गलत हो गय 36 13 लेकिया 2 और 4 कितना दोस्तो छे कि लिए रह ए तेरह और 2 कितना 55 कितना आता दोस्तों 156 आता लेकिंग कितना दे रख्座 है 150 दे रख्धा 16 जोड़ा 18 जोड़ा 20 जोड़ा 22 के बाद कितना जोड़ना था Čट été 24 जोड़ना था 24 जोड़ने के बाद संज्या कितनी आती हम आंसर हमको यहाँ पर 18 नहीं जोड़ना 24 जोड़ना था 24 जोड़ने के बाद आना कितना था 156 लेकिन दे कितना रहा 150 तो यह हमारे गलत संख्या है मैं उम्मिद करता हूं सभी को कोशन अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आगया होगा अब देखेंगे अगला कोशन अगला किसी नप किसी प्रकार से समान होंगे और एक क्या होगा अलग होगा बात समझ में आई तीन ओप्सन समान होगे और एक अलग होगा वो अलग वाला ही हमें पता करना है देखें दोस्तों मैं आपको बता दू यहाँ जोड़के देखिए 9 चार कितना होता है अगर आप 9 चार दोस्तो 8 और 6 14 होता है अब बाहर वाली संग्जाओं को जोड़ो 5 और 9 कितना होता है ये भी 14 होता है अब यहाँ पर अंदर वाली को जोड़ो 6 और 3 कितना होता है 9 4 और 5 कितना होता है ये भी 9 मतला अंदर वाली संशों को जोडने से जो आ रहा है वही बाहर वाली संशों को जोडने से आ रहा है यहां जोड़ वाली को साथ और चार कितना हो जाएगा ngyarah और 3 और 0 को जोड़ेंगे तो 3 यह आपका एक अलग option है बात आगे दोस्तों समझ में विसम सबकी समझ में आगया होगा ये तीन option समान है कैसे समान है हम जब अंदर वाली संग्याओं को जोड़ रहे है और बाहर वाली संग्याओं को जोड़ रहे है तो योग इनका समान आ रहा है लेकिन पहला option ऐसा है जिसका योग समान नहीं आ रहा है तो यहीं तो हो जाएग आपका विसम विसम तो पूछ रहा तो यहीं हो गया आपकी question का सही answer ठीक है दोस्तों समझ में आगी बात आप देखेंगे अगला question अगला question है पूछ रहा है कितने तिर्भुच हैं आपको यहाँ पर दोस्तों एक आकरती दे दी गई है इस आकरती में यह पूछ रहा है कितने तिर्भुच है तो सबसे आसान तरीका हम आपको बता रहा है इस तरह के question हमने आपको करवाए है जब आपको यह वाला figure दिया क्या हो यह वाला तो क्या करते हैं count कर लेते हैं 1 2 3 4 सभी को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 1 2 3 3 6 4 कितना 10 मतलब इसमें पूरे में कितने तिर् बनेंगे इसको count कर लिजे इतने को 1 2 3 4 4 तक है तो इसका मतलब इसमें भी 10 बनेंगे 10 10 20 कितने बनेंगे अभी तक total 30 बनेंगे ठीक है 30 बनेंगे अब आज आई यह अंदर अंदर count करते हैं दोस्तों देखे एक तो यह वाला तिर्भुज हो गया 1 एक यह वाला हो गया 2 और एक ही हो गया बड़ा वाला तीन तो तीन दोस्तों इसमें बनेंगे तीन ही इसी प्रकार से इसमें बनेंगे तीन ही इसी प्रकार के इसमें बनेंगे तो कितने हो गये 9 हो गये 9 और जोड दीजिए आप ठीक है एक यह वाला दूसरा यह वाला तीसरा यह वाला चौथा यह चार ये हो गए, चार और जोड़ दो, ठीक है, आप बड़े बड़े किल लीजे, एक ये वाला हो गया, बड़ा वाला, एक दोस्तों ये वाला हो गया, बड़ा वाला दो हो गए, और एक ये हो गया, बड़ा वाला कितने हो गए, तीन, तीन और एड़ कर दीजे, सभी को जोड़ेंगे 43 43 में 3 जोड़ेंगे कितना 46 तो इस आकरती में दोस्तों कितने तिरभुज हुए 46 तिरभुज हो जाएंगे पहला ऑप्षन हो जाएगा आपके कॉश्चन का दोस्तों सही आंसर मैं उम्मीद करता हूं सभी को प्रेशन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ प्रेशन होते हैं ठीक है जब मरत्यू में जाते हैं तो मृत्यू में दोस्तों क्या होता है इस प्रेशन का सही आंसर समझ में आगी बात अगला question अगला प्रशन है आपका दोस्तों आपको क्या पूछ रहा है यहाँ पर पूछ रहा है कितने तिर्भूज है और इस तरह की आकरती अगर दी जाए तो कैसे count करते हैं सबसे आसन तरीका इस तरह के video के लिए मैं बना चुका हूँ दोस्तों अगर आपको इस तरीके का कोई भी question पूछा जाए मैं video बना चुका हूँ आप playlist में जाकर के देख ले न दीजिनिंग में लेकिन यहाँ पर यह question आ गया है तो समझ लीजिए फिर से सबसे आसन तरीका यहाँ पर क्या करना है आपको count करना है box को एक दो तीन और चार चार है तो चार का double कर दीजिए कितना हो जाएगा आठ इसका मतलब इसमें कितने तिर भुजुए आठ आप गिन के दिखा देते हैं आपको एक तो यह वाला हो केजी यह हजाएगा साथ और यह इधर बाला हो जाएगा आठ तो इसमें 8 přोगें के लिए रहा चोगे जब इसे में 8 होगें तो इस से भी count कीजिए 2-3-4 इस में भी डावल कर दीजिए 8, 24, 8, 32, कितने तर्बुज होगे यह होगे आपके अभी तक 32 अभी इसमें और है जब आपको ऐसा लगातार लगातार आकरती दे रखी हो तो ये बीच वाले जो पॉइंट है जो बीच वाले दो पॉइंट है ये मिलकर के आपस में कितने तर्बुज बनाते हैं दोस्तो दो बनाते हैं कैसे अगर जब यहाँ पर ये पॉइंट मिल रहे हैं तो देखी एक ये बड़ा वाला तर्बुज ऐसे बनेगा ऐसे एक बन गया एक इधर साइट से भी मनेगा केलियर दो बन गए केलियर है तो दो पॉइंट ये बीचे में मिलकर के दो तर्बुज बनाते हैं जब ये वाले दोस्तो दो बना रहे हैं तो दो ही तर्बुज ये वाले बनाएंगे केलियर है प्लस दो करो यहाँ पर बात आई समझ में जब ये बाला बड़ा कृति बन रही है तो ये वाले भी दो मिलकर बनाएंगे ऐसे करके एक ये बड़ा बाला और एक ये बड़ा बाला दो ये बनाएंगे दोस्तों कितने होगे दो चार छे तो छे और प्लस कर दो इस बद तीस में अब इसमें एक बड़ा तिर्भुज दोस्तों और बन रहा है कहां से देखिए यहां से यह पूरा ऐसे करके आईए आप ऐसे ऐसे जाईए और ऐसे जाईए तो एक बन गया यह तो इसमें हमें एक प्लस और करना पड़ेगा तो कितने होगे 32 और 36, 38 में एक जोड़ों कितना 49 तो इसमें कितने तिर्भुज बन रहे हैं दोस्तों 49 तिर्भुज बन रहे हैं C option हो जाएगा आपके question का सही answer मैं उम्मीद करता हूँ सभी को प्रेशन अच्छे तरीके से दोस्तों समझ मा गया हुआ अब देखेंगे अगला question अगला question है logical का अर्थ कितना दे रखा है 14 मतला logical का relation 14 से है तो picture का relation यहाँ पर क्या बनेगा simple सा question है अगर आप संख्याओं को ध्यान से देखेंगे अगर आप इनकी practice करते हैं तो आसानी ते समझ मा जाएगा जरूरी नहीं है कि हर बार आपको इनको numbering ही करना पड़े जरूरी नहीं है हर बार आपको इनको numbering ही करना पड़े तब ही इससे relation बनेगा direct relation भी कभी कभी बन जाता देखें कैसे आप इन सभी संख्याओं को जोड़िए कितने हो गए एक दो तीन चार पांच छे साथ कितनी संख्याओं दोस्तों ये सभी साथ हैं और साथ का multiply अगर आप दो से कर दें तो आपको कितना मिल जाएगा चौदा मिल जाएगा ये वहला यहां पर सभी संख्याओं को जोड़िए एक दो तीन चार पांच छे साथ यहां भी संख्याओं कितनी है साथ तो यहां दो से multiply किया था यहां भी दो से कर दो साथ दोने का कितना हो जाएगा 14 किस option में 14 है बी option में 14 है तो बी option हो जाएगा सही answer यहां 14 से relation है दोस्तों यहां भी 14 से बनेगा confusion वाली कोई बात नहीं है अब देखेंगे अगला question अगला question है दिये गए बिकल्पों मेंसे बिसम को चुनिए यहां भी दोस्तों चार option है चार option मेंसे यहां पर भी हमें क्या करना है बिसम को चुनना है ठीक है तो direct बिसम को चुनके देखते हैं देखी कैसे direct कैसे यहाँ पर हमें जो option दे रखे हैं सीधे सीधे सभी को जोड करके देखते हैं 4-5 संख्या ही होती तो हम क्या करते हैं बीच-वीच वाली को जोड के देखते हैं आहाँ बाहर बाहर वाली को तो यह भी ठीक है एक और आठ कितना हो जाएगा नोम में दो जोड़ेंगे एक जोड़ों पंद्रा तो तीन किसी ना किसी ही प्रेकार से समान होते हैं और एक अलग होता है तो देखे इसका योग भी पंद्रा है इसका योग मैं पंद्रा है ये C आप शोन का सही है आंसर 182 तो मैं उम्मिद करता हूँ प्रेशन आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आके होगा दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो कर लिजिए और बेल आइकन का वटन भी दबा दीजिए दोस्तों धन्यवाद